Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही सिंपल सी recipePrawns curry, जो कि बहुत ही मज़ेदार और ज़बरदस्त सी बनने वाली है। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe to my channel and also press the bell icon to get the latest notification of my video. चलिए हम लेते हैं prawns और मैं इसको जो है ना आपको बताती हूँ कि किस तरीके से क्लीन करना है और किस तरीके से इसके वेन्स वगैरह डिवेन करना है। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैंने इसका लिंक ऊपर डालना है, आपने इसका वीडियो मैंने डाला है तो आपको वहाँ पर मिल जाएगी सारी इन्फॉर्मेशन। चलिए अभी हम चलते हैं क्या किन किन मसालों का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर मैंने लिया है हल्दी, ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्च, नमक और गरम मसाला। तो ये सारे कितनी क्वांटिटी में डालनी है मैं ये सारे ना आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और हमने लिया है हरा धनिया, हरी मिर्च, ऑनियन और टमाटो। ये सारी इंग्रेडिएंट्स ऑलमोस्ट सभी के घर में अवेलेबल होती है। इसमें कोई स्पेशल मसाला नहीं डलता है। बस ये एक और चीज़ मैंने इसमें डालना है कोकोनट मिल्क। ये आपको ईज़िली किसी भी सुपर मार्केट में या किसी भी शॉप में आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने इंग्रेडिएंट्स के सारी डिटेल्स दी हुई है, आप इसी तरीके से और इतनी ही क्वांटिटी में लीजिएगा, आपकी रेसिपी जो है ना बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। मैं जो है ना अभी कट करने लगी हूँ अपनी ऑनियन। मैंने एक मीडियम साइज़ अनियन ली है, मैंने इसको अभी चॉप कर लेना है। आ, आपने जितनी क्वांटिटी ले रहे हो उसी हिसाब से आपने ऑनियन और टमाटोज़ लेने हैं। अभी यहाँ पर मैंने लिए है हाफ़ के जी prawns, तो उसी हिसाब से मैंने एक मीडियम साइज़ ऑनियन का इस्तेमाल किया है। चलिए मैं इसको चॉप कर लेती हूँ और साथ ही साथ आपको बताती जाती हूँ कि किन किन चीज़ों का मैंने इस्तेमाल किस तरीके से किया है। देखिए ये अभी मेरी ऑनियन चॉप हो चुकी है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स। चलिए ये टमाटोज़ को भी मैंने चॉप कर लेना है। आपने और भी फाइन चॉप कर सकते हो, मैंने बस इसी तरीके से किया है। अगर आपको और भी बारीक काटना हो तो आप बारीकी से काटिएगा। और साथ में मुझे कमेंट्स में लिखिएगा आप लोग कहाँ से देख रहे हो मेरी वीडियो और किसको मेरी वीडियो पसंद आई हो, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अभी हमारे टमाटोज़ जो है ना अच्छे से चॉप हो चुके हैं और अभी हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। मैंने लिया है एक पैन और अभी इसमें मैंने ऐड किया है ऑयल। और जो है ना ऑयल आप अपने हिसाब से लीजिएगा। मैंने लिए हैं यहाँ पर फोर टेबलस्पून ऑयल और मैंने इसमें ऐड करना है चॉप्ड की हुई अनियन। तो ऑनियन जो है ना जैसे ये थोड़ा सा ऑयल हीट हो जाए तो आपने ऑनियन डालना है। इसको जो है ना अच्छे से सौटे करना है ताकि इसका कलर जो है ना गोल्डन ब्राउन हो जाए। और अभी हम इसमें ऐड करने लगे हैं ग्रीन चिलीज़ और जो है आपने चिलीज़ का इस्तेमाल इसी हिसाब से कीजिएगा। अगर आपने ग्रीन चिली ज़्यादा डाली हो तो रेड चिली पाउडर कम इस्तेमाल करें, या आपने अगर ग्रीन चिली को ऑप्शनल रखा है तो आपने फिर चिली पाउडर उसी हिसाब से डालिएगा। तब तक ये होती है गोल्डन ब्राउन। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये देखिएगा, आप देख सकते हो कि ऑनियन हमारी ये हल्की सी गोल्डन ब्राउन कलर हो चुकी है। तो अभी हमने इसमें ऐड करना है जिंजर गार्लिक पेस्ट। जिन अब और नेक्स्ट हम ऐड करेंगे इसमें हमारे चॉप्ड किए हुए टमाटोज़। और जब जिन आपने जो है ना थोड़ा ऑयल में जब आप जिंजर गार्लिक पेस्ट डालते हो ना, इसका भी एक अलग सा टेस्ट एनहांस होता है और बहुत ही ज़बरदस्त सा टेस्ट आता है जब आप जिंजर को है ना अच्छे से फ्राई करते हो, जो फ्रेश वाला आपने जिंजर गार्लिक पेस्ट लेते हो। चलिए जब तक कि जो है ना हमारे टोमेटोस थोड़े से अच्छे से मैं कुक हो जाए, हमने इसे एक दो मिनट के लिए ढक्कन ढाक लेना है और फिर इसके बाद हम बाकी इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। अभी हमने जो सारे यहाँ पर पाउडर्ड मसाले वगैरह लिए थे, अभी हम इन सबको जो है ना हमारे टोमेटोज़ और अनियन के मिक्स में जो है ना हम इंक्लूड कर देंगे, ताकि ये जो है ना इसके साथ अच्छे से कुक हो सके और बहुत टेस्ट भी बहुत अच्छे से आए। चलिए मैं इसको मिक्स करने लगी हूँ। अगर आप लोग मेरे इस तरीके से बनाओगे ना तो बहुत ही मज़ेदार बनेगी ये रेसिपी। और देखिए अब अच्छे से हमारे टमाटोज़ और ऑनियन अच्छे से कुक हो चुके हैं और साइड से जो है ना ऑयल भी जो है अलग होने लगा है। तो अभी इसका कलर भी धीरे धीरे से चेंज होने लगा है। और चलिए अभी हम इसमें ऐड करते हैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो कि है हमारा वाटर। अभी हमने थोड़ा सा इसमें पानी डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा, क्योंकि जो टमाटोज़ का जो कच्चा टेस्ट होता है या ऑनियन का, वो सारा जो है ना अच्छे से कुक हो जाए। तो हमने इसको थोड़ी देर और सौटे करेंगे ताकि थोड़ा सा भी ना टेस्ट में जो है ड्रॉ वाला ना आए। तो देखिए अभी हमने जो वाटर ऐड किया था वो सारा सोक हो चुका है। अभी हमने ऐड करने हैं इसमें हमारे prawns, और हम इसमें prawns ऐड करेंगे और अच्छे से मसाले में मिक्स करेंगे। और आप देख सकते हो कि जैसे जैसे ये अच्छे से कुक होते जा रहा है, इसका कलर भी ना चेंज होने लगा है। आप इसका कलर भी देख सकते हो। और चलिए अभी है ना ये prawns बहुत ही ईज़िली कुक हो जाते हैं। इसको ना मटन या फिर चिकन जितना टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी और फास्ट कुक हो जाते हैं। आप देख सकते हो कि यहाँ पर अब जो है ना prawns कुक होने लगे और मसाले में मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है।
और जो है अब मैंने है ना इस जब ये prawns अच्छे से कुक हो जाए, मैंने इसमें नेक्स्ट स्टेप डालने हैं हमारा कोकोनट मिल्क। कोकोनट मिल्क अगर आपके पास ना हो तो आप है ना अपना नॉर्मल वाला मिल्क भी इस्तेमाल कर सकती हो, जो कि मलाई वाला होता है। मैंने इसमें one cup coconut milk add किया है। कोकोनट मिल्क और की जो है ऑप्शन में आपने अच्छा फुल फैट वाला मिल्क जो घर पर मौजूद होता है उसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने इसमें one cup coconut milk add किया है। अभी मैं इसमें अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी ताकि ये कोकोनट मिल्क जो है ना सारे करी में जो है ना अच्छे से मिक्स हो जाए और मैं इसको कुछ देर के लिए कुक होने के लिए रख दूँगी। तो तब तक ये कुक होता है, हम जो है वेट करते हैं। देखिए बहुत ही अच्छे से ये कुक हो रहा है और फिर दोबारा से इसका कलर है ना चेंज होने लगा है। जब ये अच्छे से कुक हो जाएगा तो साइड से ना इसका ऑटोमेटिकली ऑयल लीव करना स्टार्ट होगा। ये हमारा ऑलमोस्ट है ना रेडी हो चुका है हमारा prawns curry. अभी हमने इसमें ऐड करनी है हरा धनिया, जो कि होती है कोरिएंडर, फ्रेश कोरिएंडर। आप देख सकते हो कि एकदम परफेक्टली जो है ना हमारे prawns कुक हो चुके हैं। और मैंने हमारी जो prawns curry है इसको मैंने पराठे के साथ सर्व किया है। तो मैंने साथ ही साथ यहाँ पर पराठे बना लिए हैं, आप देख सकते हो। आप जो है ना या तो prawns को, prawns curry को आप या तो पराठे या फिर अपने चावल के साथ लंच में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोग को मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you for watching.